दोस्तों, jamia hamdard का 2024 के लिए फॉर्म आया है। अब ये किस कोर्स का आया है इस वीडियो में आपको जानकारी तो मिलेगी ही। इसी बीच में मैं आपको विश करना चाहता हूँ happy new years. Happy new years 2024। आने वाले जो साल है 2024 के, आपके लिए अच्छा हो, हम सबके लिए अच्छा हो, देश के लिए अच्छा हो, और आपके एडमिशन के लिए, आपका नॉलेज के लिए, आपके एजुकेशन के लिए, आपके लिए करियर के, आपके करियर के लिए अच्छा हो। तो 2024 के लिए बहुत बहुत मुबारकबाद, बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस। नया साल आता है तो बहुत सारे सरकारी डेटा बिल्कुल चेंज हो जाता है। हर चीज़ पूरे देश में, पूरी दुनिया में कैलेंडर ईयर्स, फाइनेंशियल ईयर से चलता है। तो ये जो इंग्लिश कैलेंडर है that is most important, very important in terms of admission, in terms of financial, in terms of anything, business and all. तो हर चीज़ के लिए 2024 बिल्कुल नया साल है, तो ये तो बदलाव हुआ है, 2023 से 24 आया है, तो इसमें आपके लिए भी बहुत अच्छे अच्छे बदलाव आएंगे। नए साल के आप सभी को मुबारकबाद। इस नए साल में आप हेल्दी रहें, फिट रहें, कुछ ना कुछ नया सीखते रहें। तो ये फॉर्म के बारे में बताएंगे, ऑफिशियल फॉर्म के बारे में। इससे पहले आपको ये बताना चाहता हूं कि 2023 से 24 में जो jamia hamdard का प्रोस्पेक्टस था, उसमें एडमिशन जो मेडिकल कोर्सेज थे उसमें नीट के द्वारा हुआ था mbbs कोर्स में, और जो बीटेक होता है jamia hamdard में वो जेई मेन के पेपर से हुआ था, और सीयूईटी के द्वारा ग्रेजुएशन के कोर्सेज में जितने भी बैचलर डिग्री ग्रेजुएशन वाले कोर्सेज है उसमें एडमिशन हुआ था। जो लॉ कोर्सेज है जैसे बीएलएलबी है उसमें क्लैट के एग्जाम से हुआ था 2023 में। तो 2024 में भी यही एग्जाम इंपॉर्टेंट होंगे। तो सीयूटी पीजी का फॉर्म निकला हुआ है, सीयूटी पीजी का फॉर्म जरूर भर लीजिएगा। अब इन्होंने ये भी लिखा है कि क्वालिफाइंग जो एग्जामिनेशंस है, जो शॉर्टलिस्टिंग होगी वो हो सकता है इस क्वालिफाइंग एग्जामिनेशंस पे हो, या सिर्फ इंटरव्यू पे हो, या सिर्फ एंट्रेंस टेस्ट पे हो, या कोई अदर मोड भी यूनिवर्सिटी ले सकती है। तो बहुत सारे ऐसे कोर्सेज है जिसमें कुछ तो इस नेशनल लेवल टेस्ट से होता है, कुछ सेल्फ फाइनेंस के रूप में भी होता है, यानी विदाउट टेस्ट भी jamia hamdard में एडमिशन हो जाता है डोनेशन पे, पैसे पे। तो कुछ कुछ कोर्सेज ऐसे हैं जिनमें डोनेशन से एडमिशन हो जाता है, लेकिन जो नेशनल लेवल की जैसे मेडिकल चीजें हैं तो उसमें डोनेशन से तो होगा नहीं, लेकिन कुछ ऐसे बैचलर कोर्सेज है जिसमें डायरेक्ट एडमिशन हो जाता है jamia hamdard में। एक और बात आपको बतानी थी कि 50% जो टोटल सीट्स है ना वो सब रिजर्व है इंडियन मुस्लिम के लिए, क्योंकि jamia hamdard भी माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है एज जामिया मिलिया इस्लामिया न्यू दिल्ली। तो jamia hamdard भी दिल्ली में है, ये भी इंडियन मुस्लिम के लिए 50% सीटें इसमें क्या है, फिक्स है, और बचे हुए जो 50% सीटें हैं वो ओपन टू ऑल है, राइट। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है। और jamia hamdard जो है वो डीम टू बी यूनिवर्सिटी है, रैंकिंग अच्छा है, लेकिन फीस जामिया मिलिया इस्लामिया से थोड़ा सा ज़्यादा है। चलिए अब ऑफिशियल जो वेबसाइट है इसका दर्शन दे डालते हैं। ये है jamia hamdard की ऑफिशियल वेबसाइट। इस वेबसाइट पे आपको about us, leadership, academics, admission, online admission, research facility, accreditation and ranking, ये सारे चीज़ें आपको मिल जाएगा।
हॉस्टल भी मिलते हैं, स्टूडेंट लाइफ अच्छा है, कैंपस बहुत अच्छा है, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ भी होते हैं, बहुत सारे प्रोग्राम्स भी होते हैं। और देखिए देश की राजधानी दिल्ली है ना, यहाँ पे कोई भी यूनिवर्सिटी है इंक्लूडिंग प्राइवेट, सभी अच्छे हैं। और इसका नैक का जो है ए प्लस ग्रेड भी मिला हुआ है। और ये पिछले साल से इंस्टीट्यूशन ऑफ एमिनेंट था, ये भी ध्यान रखनी है। और pharmacy के नंबर वन इंस्टीट्यूट था, अभी भी pharmacy वन टू थ्री इसी रैंक में रहता है। तो जामिया हमदर्द को हमदर्द है ना, यानी दुख का साथी, यानी मेडिकल के टर्म्स में जामिया हमदर्द को बहुत अच्छा रैंकिंग है। अब इसमें कौन कौन से कोर्सेज है वो चलिए एक बार नज़र डाल देते हैं। उसके बाद जो ये फॉर्म निकला है ये 2024 का प्रोस्पेक्टस, इसके बारे में हम बताएंगे। उससे पहले देख लीजिए एक नज़र कोर्स की तरफ। देखिए एक डिपार्टमेंट है school of chemical and life sciences, इसमें क्या क्या कोर्सेज है? Certificate course in forensic toxicology, BSc honours biochemistry, biotechnology, botany chemistry, textile chemistry, clinical research और toxicology. BSc honours with research biochemistry, biotechnology, botany, chemical, textile chemistry, clinical research and toxicology. तो बीएससी ऑनर्स विथ रिसर्च है और बीएससी ऑनर्स है, ये आपका केमिकल एंड लाइफ साइंसेज में। इसके बाद मास्टर इन बायोटेक्नोलॉजी है और एमएससी बहुत सारे कोर्सेज में है, botany, chemistry, toxicology, biotechnology, biotechnology में सेल्फ फाइनेंस में क्लिनिकल रिसर्च है, फॉरेंसिक साइंस है। तो मेडिकल के ना, नाम पे बहुत अच्छा यूनिवर्सिटी है। यूनानी की बात करें तो इसमें डिप्लोमा इन यूनानी pharmacy मिल जाएगा, प्री दिप्या भी मिल जाएगा, BUMS general, BUMS self finance, MD Unani in on discipline. तो यूनानी मेडिसिन का भी बहुत बड़ा हब है ये यूनिवर्सिटी। उसके बाद school of humanities and social science में BA honours Islamic studies, BA political politics and governance, MA politics governance and public policy, MA arts in international studies, MA Islamic studies, MA human rights. अब बात करेंगे फार्मास्यूटिकल एजुकेशन और रिसर्च की। इसमें आपको डिप्लोमा इन pharmacy मिल जाएगा, बहुत ही अच्छा कोर्स है। Bachelor of pharmacy general, bachelor of pharmacy self finance. M pharma की बात करेंगे तो बहुत सारे इसमें ब्रांचेस मिल जाएंगे फार्मास्यूटिकल में, आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं इंजीनियरिंग का, तो इंजीनियरिंग में BTech computer science, BTech electronics, BTech computer science में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, बीसीए और बीएससी आईटी मिल जाएगा। Bachelor of science honours computer science मिल जाएगा। एमटेक की बात करें तो इसमें कंप्यूटर साइंस और डेटा साइंस, कंप्यूटर साइंस में cyber forensic and information security, MTech part time भी है कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग से, एमसीए भी है और MSc computational biology and system biology in bio informatics. ये तो इंजीनियरिंग की बात होगी। अब चलते हैं इंटरडिसिप्लिनरी साइंस, जो कि ये जो सरकार है इसका प्रमोशन कर रही है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के नाम पे। तो इंटरडिसिप्लिनरी आने वाले समय में बहुत ही अच्छा एक कोर्स हो सकता है। BTech food technology, MTech food technology, MSc biomedical sciences, MSc medieval virology, MSc nutrition dietitian.
अब आगे मैनेजमेंट की बात करें तो मैनेजमेंट में जो कोर्सेज है, बीबीए है, बहुत अच्छा कोर्सेज है jamia hamdard का। बैचलर ऑफ होटल मैनेजमेंट है, ये भी बहुत अच्छा कोर्स है। बैचलर ऑफ कॉमर्स है बीकॉम, जो कि हमेशा ऑल टाइम हिट्स यानी एवरग्रीन कोर्स है। एमबीए भी एवरग्रीन कोर्स है jamia hamdard का। मास मीडिया की बात करें तो bachelor of arts and journalism भी है jamia hamdard में। लॉ की बात करें तो B L L B integrated course भी है और L L M master of law भी कोर्स है। अब आगे बात करेंगे nursing में। nursing में आपको डिप्लोमा इन जनरल nursing और मिडवाइफरी मिल जाएगा और बीएससी nursing भी जनरल मिलेगा। पोस्ट बेसिक बीएससी nursing भी है, MSc nursing in on discipline. अब आगे जो फिजियोथेरेपी है इसमें बीपीटी मिल जाएगा, बीओटी मिल जाएगा, एमओटी और एमपीटी मिल जाएगा फिजियोथेरेपी में। ये भी बहुत अच्छा कोर्स है, स्पोर्ट्स के डॉक्टर बनिएगा। डिपार्टमेंट ऑफ पैरामेडिकल साइंसेज में diploma in x-ray, ECG, operation theatre technology, dialysis techniques, BSc MLT, BSc medical imaging technology, BSc anaesthesia and operation theatre techniques, bachelor of optometry, BSc cardiology laboratory techniques, BSc dialysis techniques. ये भी बहुत पायोनियर कोर्स है, बहुत ही आला दर्जा का कोर्स है jamia hamdard का। BSc emergency and trauma care technology, MSc medical lab science, MSc medical radiology and imaging technology और मास्टर ऑफ ऑप्टोमेट्री। ये कोर्स का मैंने नाम सारे बता दिया जिससे आपको पता चले कि jamia hamdard के मतलब हमदर्द जो नाम है सही में हमदर्द का ही कोर्स ज़्यादा है। इंसानों के बेहतरी के लिए, हेल्थ के लिए ये सारे स्पेशल स्पेशल कोर्सेज यहाँ पे आपको मिलेंगे, जिसमें करियर पक्का मिलेगा, क्योंकि देश में जनसंख्या ज़्यादा है तो जनसंख्या जिस देश में रहती है उसमें बीमारियां भी ज़्यादा रहेगी और आपके मेडिकल में आप देखेंगे कितना भीड़ रहता है बड़े-बड़े अस्पतालों में। इससे पता चलेगा कि इसमें कितना आगे चल के स्कोप है। अब बात कर लेते हैं जिसका फॉर्म निकला हुआ है, तो jamia hamdard रेजिडेंशियल कोचिंग का फॉर्म निकला हुआ है, जिसको सपोर्ट करता है ministry of human resource development यानी एजुकेशन मिनिस्ट्री और government of India through university grants commission. आपको पहले भी कई वीडियो में बताया हूं कि यूनिवर्सिटी कॉलेज का मालिक होता है यूजीसी, तो यूजीसी का ही ये स्कीम में ये jamia hamdard हमदर्द में रेजिडेंशियल कोचिंग एकेडमी चलता है। जैसे जामिया में भी फ्री कोचिंग होता है आईएएस आईपीएस का। तो इसका प्रोस्पेक्टस रिलीज हुआ है 2024 का, तो इसमें थोड़ा जूम करके आपको बताऊंगा, थोड़ा अच्छे से दिखेगा। चलिए ए टू जेड डिटेल डालने से पहले आपको मोटा मोटी चीजें बता देता हूं। तो Jamia Hamdard residential coaching academy है, एस्टेब्लिश हुआ था सितंबर 2009 में मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स के द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी भारत सरकार के द्वारा ये रेजिडेंशियल कोचिंग एकेडमी बनाया गया है। The main thrust of the coaching program is to prepare student from minority community, SC, ST and women candidate. लड़कियां कोई भी जाति धर्म की हो सकती है, क्षत्रिय, वैश्य, कोई भी कम्युनिटी के, हिंदू मुस्लिम, कोई से भी, लड़कियों में कोई भेदभाव नहीं है। बाकी एस सी एस टी है और माइनॉरिटीज़ है, ये तीन मेजर कैटेगरी है, ये चार मान सकते हैं, माइनॉरिटी हो गए, एससी हो गए, एसटी हो गए, वीमेन कैंडिडेट्स होंगे, ठीक है। To secure jobs in government and public sector units, right. Academic support and guidance आपको यहाँ मिलेगा, पर्सनालिटी डेवलपमेंट की ट्रेनिंग मिलेगी, होलिस्टिक डेवलपमेंट आपका होगा कोई भी आने वाले समय में कंपटीशन के लिए। क्या क्या इंफ्रास्ट्रक्चर इस फ्री कोचिंग में मिलेगा आपको? <clears throat> एकेडमिक एक्टिविटीज मिलेगा जिसमें 10 महीने का आपको कोचिंग दी जाएगी, रिगरस और इंटेंसिव। रेगुलर रिटन टेस्ट होंगे जो कि उसका इवेल्यूशंस होगा, परफॉर्मेंस कैंडिडेट्स का होगा। In addition, personality development of the candidates is emphasized by personal support and the guidance. Regular interactive session with the successful civil servant जो IAS IPS बन गए हैं उनके द्वारा आपको कोचिंग कराई जाएगी। Also being conducted for the candidates. Group discussion होगा, डिबेट्स होंगे among candidates for the encourage to the develop communication skills. तो ओवरऑल एकेडमिक एक्टिविटीज आपको करवाई जाएगी जामिया के इस फ्री कोचिंग एकेडमिक में। फ्री कोचिंग तो नहीं है, इसमें पैसा लगेगा। उस जामिया मिलिया इस्लामिया में फ्री है, यहाँ कुछ पैसे लगेगा, वो आगे आपको पता चलेगा। लाइब्रेरी आपको मिलेगा जो कि 20 घंटे हर एक दिन में खुला रहेगा, संडे को भी 20 घंटा, शनिवार को भी, पूरे ऑल वीक्स में आपको 20 घंटे आपको खुली रहेगी। क्या चीज? लाइब्रेरी। हॉस्टल मिलेगा सारे स्टूडेंट्स को, वहां मेस फैसिलिटीज मिलेगा, शेयरिंग बेसिस पे आपको हॉस्टल मिलेगा। वॉशिंग क्लोथ्स जो कि हॉस्टल में अलाउ नहीं है तो आपको लॉन्ड्री चार्जेस देना पड़ेगा, जो कि आपको ये है ना, हॉस्टल फैसिलिटी 10 महीने के लिए रहेगा, आपको वहाँ कपड़े धोने की मतलब अलाउ नहीं है हॉस्टल में, तो आपको लॉन्ड्री चार्जेस लगेगा। स्टाइपेंड 20% सिलेक्टेड कैंडिडेट्स होंगे, जितनी भी इसमें सीटें हैं उसके 20% जो कि यूजीसी से 2000 पर मंथ स्टाइपेंड मिलेगा, ठीक है। उसके लिए आपको इनकम सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा, तहसीलदार जिसको रेवेन्यू ऑफिसर बोलते हैं। एडमिशन प्रोसेस क्या है, इसमें रिटन टेस्ट होगा, नेशनल लेवल टेस्ट होगा, प्लस ग्रुप डिस्कशन होगा। तो ग्रुप डिस्कशन जैसे नेशनल लेवल पे टेस्ट होगा, देखिए साढ़े दस से लेके साढ़े बारह, दो घंटे का टेस्ट होगा, तीन सौ का मार्क्स का होगा। इसमें निगेटिव मार्किंग भी, भी होगा, निगेटिव मार्किंग होता है। उसके बाद ग्रुप डिस्कशन पचास मार्क्स के होगा, जो कि इसका jamia hamdard में ही होगा, राइट। बाकी आपका एग्जाम सेंटर दो जगह पड़ेगा, एक दिल्ली में और दूसरा केरल में। केरल में कन्नूर जिला में पड़ेगा और दिल्ली में jamia hamdard में आपका टेस्ट होगा। बाकी आपका group discussion, personal interview Jamia Hamdard में ही होगा। वेटेज, कुछ एग्जामिनेशन अगर आपने क्वालिफाई किया है तो उसका वेटेज मिल सकते हैं, जैसे यूपी यूपीएससी सिविल सर्विस आपने क्वालिफाई किया है 2021, 22, 23 में, तो इसका वेटेज 25% मिल जाएगा, 25 मार्क्स मिल जाएगा। अगर आप सिविल सर्विस मेन आपने क्वालिफाई किया है, इसका 50 नंबर वेटेज मिल जाएगा। स्टेट लेवल या कोई भी ये नेशनल लेवल टेस्ट आपने निकाला है तो सबका वेटेज दे रखा है, तो आपने अगर क्वालिफाई किया है उस क्वालिफिकेशन का प्रूफ देना पड़ेगा कि मैंने इस एग्जाम को निकाला है, उस बेसिस पे आपको ये मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। एलिजिबिलिटी कोई भी ग्रेजुएशन हो, ग्रेजुएशन पास आउट हो वही इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। कौन कौन इसमें एलिजिबल नहीं हो, जिन्होंने दो साल तो इसमें पढ़ा है लेकिन किसी भी एग्जाम नहीं निकाले हैं, उनका इसमें एलिजिबिलिटी नहीं है। जिन्होंने jamia hamdard से लाइब्रेरी से बुक उठाया और वापस नहीं किया, वो लोग भी अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जिन्होंने अभी मेस का ड्यूज जो है वो नहीं पूरा किया और भाग गए, तो जो भगौड़े हैं, चाहे किताब लेके या वहाँ के मेस का पैसा नहीं दिए, हॉस्टल मेंटेनेंस चार्ज नहीं दिए, उनका इसमें एलिजिबिलिटी नहीं रहेगा। जो दो साल तो तैयारी किया उनका कोई कंपटीशन नहीं निकला, उनका भी इसमें नहीं रहेगा। बाकी कुछ टर्म्स कंडीशन है, ठीक है। एप्लीकेशन फी एक हज़ार प्लस सर्विस चार्जेस है। शेड्यूल एडमिशन का देख लेते हैं, फॉर्म निकला हुआ है। आप लोग ऑनलाइन फॉर्म कब तक भर सकते हैं? संडे को 28 जनवरी तक फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। एडमिट कार्ड इशू होगा 9 फरवरी को, टेस्ट होगा 17 फरवरी को, रिजल्ट आएगा 23 फरवरी को। ग्रुप डिस्कशन पर्सनल इंटरव्यू जो होगा 5 मार्च से लेकर 8 मार्च के बीच में। फाइनल रिजल्ट आपका 12 मार्च तक आ जाएगा। एडमिशन आपका 13 मार्च से लेकर 19 मार्च के बीच में हो जाएगा। उसके बाद इंडक्शन जो सेशन होगा 20 मार्च 2024 को होगा। टोटल 100 सीटें हैं, 70 मेल और 30 फीमेल का। 15 सीटें जो हैं उसमें आपको सिर्फ इंटरव्यू के बेस पे सेल्फ फाइनेंस स्कीम में हो जाएगा, जिसका लास्ट डेट होगा यहां देख सकते हैं मार्च 1 से 20 होगा, जो कि ऑफलाइन इसमें अप्लाई करना होगा ऑफलाइन मोड में। तो 15 सीटें हैं सेल्फ फाइनेंस स्कीम में, मोटा पैसा देकर एडमिशन ले सकते हैं। jamia hamdard की ये स्पेशलिटी है कि कुछ सीटें टेस्ट के द्वारा भरती है, कुछ सीटें पैसे दे के एडमिशन हो जाता है, जो कि ये सेल्फ फाइनेंस के रूप में किया जाता है। मेंटेनेंस चार्जेस बहुत जरूरी है, 47,000 मेंटेनेंस चार्जेस है। उसके बाद जो फीस है सेलेक्टेड कैंडिडेट्स के साठ हज़ार रुपया है, जो कि दो इंस्टॉलमेंट में दे सकते हैं, प्लस फूडिंग चार्जेस अलग से लगेगा। jamia hamdard की ये एड्रेस है, ये टेलीफोन नंबर, ये एक्सटेंशन है, ये ईमेल आईडी है Jamia Hamdard residential coaching academy का, आप मेल करके पूरा डिटेल ले सकते हैं, ठीक है। बाकी ये साइट मैप दे रखा है, राइट, और ये प्रोस्पेक्टस खत्म। तो ये इंपॉर्टेंट इसमें क्या है कि फॉर्म निकला हुआ है, 28 जनवरी 2024 तक अप्लाई कर सकते हैं। और jamia hamdard अच्छा यूनिवर्सिटी है, बहुत सारे प्राइवेट यूनिवर्सिटी से अच्छा है। और इसमें जैसे मैंने बता दिया क्या क्या कोर्सेज है। फिर से नए साल के लिए आपको मुबारकबाद कि ये साल आपके लिए अच्छा हो। और jamia hamdard अच्छा यूनिवर्सिटी है, इस यूनिवर्सिटी का ज़रूर फ़ायदा उठाइएगा। ऐसे ही यूजफुल वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। आने वाले समय में आपको और भी अच्छे अच्छे वीडियो देखने को मिलेगा। मिलते हैं ऐसी यूजफुल वीडियो में, तब तक you take good care of yourself. जय हिंद, जय jamia hamdard.